हलो फ्रेंड आम डॉक्टर हर्षद्रावल एमडी होमियोपेथ और मेरी चैनल में आपका स्वाजत है मित्रों आज का सेवंटीन नवेंबर एक दुनिया में आपलैपसी ऑपयरे के पेचान जाता है सो जिसे हम एपिलेपसी को खीच बोलते या भार बोलते या सीज़ोर भी जा नहीं और सौ बॉल्सेथ ओर और सब्सक्राइब से एक छोटी उम्र से बढ़कर बढ़ी उम्र में आ और आज हम इश्वर को प्राठना करते हैं कि जो अल्टेनिटी मेडिसीन से ऐसे यसकी को हम और सारी दुनिया के लोग इखटे होके जो एपिलेप्सी के रोग से गुजर रहे हैं उनको हम बाइमुरली सपोर्ट करते हैं जिद्वा bełamet to your epilepsy क्या है इसक़ है क्या साइनेन सिम्टम से कौनसे प्रकार के अपिलेप्सी भो सकती है एपिलेप्सी का डाइनसेग्स कैसा होता है आतुनिक साइन्स की दवा क्यूं लंबे टाइम लेना पड़ता है फिर आप से जब आPadा हम क्या ढूण टॉन मन्यता है उसको भी हम डिसकस करेंगे और इसके लिए पांच जो बेस्ट होमियोपदिक मैडिसिन यह इसके बारे में चाहिए जो एपिलेप्सी जो डिजीज है यह मानसी करोग नहीं ही यह यह जो नियुरोलोजिकल गिनानतंतु का डिजीज है कई वार आमको जब एपिलेप्सी का आता है तो शरीर को ऐसे द्रूजने लगता है क्यांकि जब गिनानतंतू पर उसमाई कुछ बदलाव सरीर में आता है तो सबसे पहले एफेक्ट विए गनानतंतु यह नियुरोलोजि जिशाभन सकू एपिलेफसी माना गया है है तो एपिलेप्सी का कारण बहुत अलग है तो सबसे पहले जो छोटे बच्च्चे होते और डियुलिवारे के बाद प्रॉपर परें में आक्सिजन नहीं मिलता है तो ऐसो बच्च्वे को जन्मजाद से ही epilipsy होता है। कई बार ब्रेंन में कुछ infection होने के कारण बिन वी सब signature लोबिस्ट हैं कई लिए कमारे ब्रेंन में या ग्नानतन्थ ब्रेन या स्पाइनल कौर्ड में कुछ injury होने से भी एपिलेपसी होता है, करे बार spinal cord में या brain में कोई tumor होता है, या brain tumor होता है तो भी epidemic का attack होता है, करे बार ऐसे normal tumor या cancerous growth कहीं भी हो सकता है, तो भी epidemic का attack हो सकता है, करे बार हमारे सरीर में sodium या potassium की मात्रा में एक दम बढ़ावाता है, तो भी epilepsy होने का असंपह ना रहती है, ऐसे जो उपर के कोई भी सिम्टम्स नहीं हो और आपको एप्रिलप्सी आता है तो 30% केस में यह हेरीडिटर भी माना गया है कई बार हम ओवरुज आप अलकोल करते हैं और कई बार हमारा समोकिंग चेंश स्मोकिंग होता है इंको लोबी वी ऐपिलेप्सी होने का चांस होता है यद customize हम को शूगर सरीर में वद्गट होता है लोशूगर होता है तो भी negी Auto को कारण भी सरीर में सपोज कोई ड्रक्रेक्शन होता है तो भी एपिलेप्सी आता है एपिलेप्सी जब आता है तो शरीर को दर्दी एक बार कोई स्टेर द्रश्टी से देखता है शरीज स्टीफ हो जाता है मुह में से सलायवा और भी निकल लाता है. सरीर दर्दी गीर जाता है. सरीर अक़ड हो जाता है. टेंपरेरी इतना सपासम दर्दी को आता है तो हाथ पैर के जो नसे है वो खीछनले लग जाती है. शुरुवात में ऐसे बिहेवियर जब पेरंट यार फैमिली देखता है तो गबरा जाता है पड़ा इसे केस में धीरे-दीरे मालूम पड़ जाता है कि जो एपिलेप्सी का एटेक का ही भी आ सकता है दर्दी अकड हो जाता है दांट भीषने लग जाता है सेमी अनकॉंसेस हो जाता है शुरुवात में उसको फेस में ऐसे ब्रेन में कुछ और निकलती है कि दर्दी को कुछ मालूम नहीं पड़ता है तो ऐसे तरह उसके सिम्टम साते हैं उनके अलग-अलग प्रकार होते हैं करने वार गार्डनिन में एपिलेप्सी आ जाती है कई बार मेंस्टुरेशन साइकल से पहले भी एपिलेप्सी आ जाती है कई बार ज्यादा भूखे रहने से भी एपिलेप्सी आता है कई बार जो लोग रात को लेट नाइट जाकते हैं तो उन लोगों को भी एपिलेप्स का प्रखार हो सकता है अब यह पीलेपसि को कैसे डाइग्नोसिस किया जाता है तो आत्मिक साइन्स उसको यह करते हैं अर धर्दी को सिंटर्म्स के अनुसवार उनके साथ वारता लप करते हैं कितने साल से आपकी विमारी अइसे वो सब कुछ डेटा लेकि दर्दी को माना गय है कि उसको epilepsy का एक है अधुनिक साइन्स में जो मॉर्फिन में से बनती दवा होती है जैसे वालपारी है मेजेडॉल है ऐसे प्रकार की दवा दर्दी को 1-3 साल तक लिया जाता है पर यह दवा की साइड इफेक्ट है जैसे दर्दी खाता है तो उसको प्रकार के उसकी साइड इफस्ट होती है शुरुवात में तो ऐसा बोला जाता है कि दो तीन मेने तक दवा लो पर उसको लाइफ लॉंग लेना चाहिए पड़ता है पर आप सुरुवात के केस में जो परेलल हुमियोपधिक दवा लो और देरे देरे अलोपधिक छोड़ दो तो हुमियोपधिक में बहुत अमोग गरम पड़ा हो या कोई आपको हीटर बीटर हो तो इसे दूर रखे दर्दी को जमीन पर सुला दीजिए दर्दी के माथे पर टूवेल रख दीजिए ऐसे दर्दी को आप जो उनियन कई बार या जूता सुंगाते है तो आईसे प्रक्रिया मत कीजिए दर्दी को एक होने की संभावना कम रहती है यह एक मिनिट से तीम मिनिट तक चलता है बात में दर्दी को अर्शक्ति लगता है नीद आता है तो दर्दी को सोने दो जब तक ठीक नहीं हो है तब तक दर्दी को आप खड़े होना या चलना या खाना मत दो कई बार इसे और भी इसकी कई स्थार के गेरमन्यता भी है कि उसको psychological रोग माना गया है तो ऐसी बात नहीं है यह neurological disturbance का रोगे कोई मानसिक रोग का कारण नहीं है तो कई वार और्थोडोक्स फैमिली उसको मान देख भी नहीं है तो कुछ काम का नहीं है ऐसा नहीं है जब epilepsy attack आता है तो आदमे को अठेक आता थ i जिया सकता है तो बच्चा भी कर सकता है या कि इसमें कोई डरने की बात नहीं है ख़़ा आप अल्टरेनेटी मेडिसीन दवा लो तो आपको जिंगी भरा इसे जो साइट वाली जो दवा है मॉर्फिन में से बंती दवा आपको लेना नहीं पड़ता है तो यह जो ग्यान बंत से हमको फाइट करने का है कि अभी कोई कोई गांटपन की एक कोई डिप्रेशन वाली कोई बात नहीं है कोई मांसिक रोग नहीं है पड़े ग्न्यान तंतू कि रोग है अभी दुनिया के लोग भी समझ गया है कि भी जो एपिलेप्सी वाले दर्दी होते ता इससे तो नॉर्मल होता है जब अटेक आता है तब इंबैलेंस हो जाते है और दूसरे पेशेंट जैसे ही यह बिहेवर करते है तो होमियोपथिक में इसके लिए बहुत मास्टर ड्र और से तो शीट गास विरोजा नाम की जो दवाय है यह अमोग दवा माना गया है यह दर्दी को जब स्ट्रेस होता है दर्दी गुस्सा वाला नेचर में होता है और दर्दी और दिको को अंडर इंफ्लुएंस काम करना पड़ता है लॉंग टम उसको जो मानसिक विपरिद ज्यादा रहती है। जिए बाय बॉस में काम करता है, तो भी बोलता है। Ander Naum लेडिस होता है, घुबन डोमिनेसिए होता है। तो ऐसे फैमिले में, जिस को जो लेडिस को चर्चस को एपिलेपसी रहता है। यां हयाrettव तैंडर इंफ्ल्उेंस को मेल खिलों को अईसे दर्दी को नीद में डीप नीद में एक दम खीचा जाए वीक्सनेस लगे दर्दी को नाइट बूलने की हैबिट हो एंग्जाइटी रेता हो और रेस्लेस्नेस दर्दी दिन में रहता है उसको लैक आप कॉंसेंट्रेशन रहता है अत्मविस्व का अपाव रहता है वजन दवा लेना चाहिए थर्द नंबर की दवा है वुफोराना जा ग्रेट मेडिसीन जो लोगों को इरेगुलर लाइफ है सोने का ठीकाना नहीं है खाने का ठीकाना नहीं है और ज्यादा तरह बार की चीज़ खाता है तो सोडियम पोटेशन का इंबेलेंस रहता है ब्लड प् जाती है शक्ति का अफ़ाव रहता है बच्चा पेदा नहीं कर सकता है ऐसे कोई पूरुष हो तो उसको यह बुखोराना इसा ग्रेट मेडिसीन तो थर्टी पोटेंसी में दो से तीन मीना दवा लेना चाहिए फोर्थ नंबर की दवा है नक्सवामी का यह दवा हमारा इरे इसे केस में दर्दी को खुरा का पाचन नहीं होता है कैस बनता है और दर्दी को शुगर खाने की इच्छा होती है और कॉंस्टिपेशन रहता है दर्दी को पास्ट में भी हलिको बैक्टरियल इंफेक्शन रहा हो या जुदे मर्डे की जो सिखायत रहती है बात में उसको एपिलेप्स ही रहता है तो यह नक्सवामी का इस अग्रेट मेडिसी पूर्थ नंबर की दवा है इगनेश्या यह जो दवा है लीडिस के लिए है उसका टेंपरामेंट को किसने हर्ट किया हो या कई बार उसका इंसल् पर यह जाता है तो उनको मालूम नहीं पड़ता है और छोटी छोटी बातों में एंग्जाइटी कर देती है और जब मुहावरे में बैठता है तब उसका एपिलेप्सी का एटक आता है तो यह दवा इस ग्रेट मेडिसीन तो ऐसे तरह यह जो हम वर्ल्ड एपिलेप्सी डे सेवेंटीन नवेंबर को मनाते है यह रूक कोई म बांसिक रोग नहीं है यह सारीरिक रोग है और जन्यामतन्तु के रोग है तो चलो हम साथ में बीटके ऐसे दर्दियों के साथ हम अच्छी वहवार करें और अच्छी तरह उनके साथ कोपरेशन रखें तो उसको भी मोटिवेशन मिल सकता है और यह भी पार्ट आप सोसाइटी तो ऐसे हम प्राथना करते हैं इश्वर को के उनको भी नॉर्मल और मांसिक और सारीरिक शक्ति प्रदान करें और मेरा यह जो वीडियो आपको अच्छा लगता है तो आपको फैमिलियार फ्रेंड में ख्यार करें थैंक्यू वेर्य मैच